आप सभी दिव्यांगजनों के लिए बहुत ज़रूरी नोटिफिकेशन बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से आ चुका है। आप सभी बार बार कमेंट कर रहे थे कि भैया सर बताइए कि क्या दिव्यांगजनों का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्या दिव्यांगजन अपना घर से किसी जो है सो लेखक को, राइटर को, स्क्राइब को ले जा सकते हैं या नहीं ले जा सकते हैं। तो इसको विस्तृत रूप से bpsc के तरफ से एक नोटिफिकेशन आ गया है। एक सौ सैंतालीस पेज का यह नोटिफिकेशन है। एग्जाम से तुरंत दो चार दिन पहले आया है, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ। यह टोटल चीज़ बताया गया है, कैसे करना है, क्या करना है, कितना एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, स्क्राइब के लिए क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा। सबसे पहले नोटिफिकेशन आप देख लीजिए, जो एक सौ सैंतालीस पेज का नोटिफिकेशन है, बिहार लोक सेवा आयोग जो है की तरफ से जारी हुआ है। विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस, प्राथमिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय अध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा दिनांक चार चौबीस चार दो हज़ार तेईस और एवं पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस का जो एग्जाम होगा उसके लिए यह निकाला गया है। आवश्यक अनुदेशन प्रपत्र एवं प्रविष्ट, यानी इसमें क्या निर्देश दिया गया है शिक्षकों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, कैंडिडेट के लिए, स्क्राइब के लिए, क्या ओएमआर शीट के लिए, प्रश्न पत्र के लिए लॉक होगा क्या, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल जाएगा। बहुत ऐसे दिव्यांगजन है जो सर बता रहे थे कि सर बताइए स्क्राइब के लिए कोई विस्तृत सूचना आया कि नहीं आया है। तो देखिए इस पेज पर यह जो नोटिफिकेशन आई है इस पर आपको पाँच से छः नंबर पेज में चल जाना है। मैं आपको बत-, लेकर बताता हूँ, सॉरी आठ नंबर पेज जो है आपको आठ नंबर पेज, पेज नंबर आठ, देखिए पेज नंबर कितना है, आठ पेज नंबर है। आठ पेज नंबर में यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या लिखा गया है। यहाँ थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, देखिए दिव्यांग अभ्यर्थियों को श्रुर्तीलेख एवं अन्य सुविधा जैसे अतिरिक्त समय आदि उपलब्ध कराने के संबंध में बोला गया है। यानी इसमें बहुत चीज़ दिया गया है, कितना टाइम दिया गया है, कितना है। सबसे पहले नोटिफिकेशन को पढ़ लेते हैं, उसके बाद आपको बीच बीच में पढ़ पढ़ कर समझाते रहेंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि एक नंबर में आप देख सकते हैं, एक नंबर में जो छः का एक नंबर में बोला गया है कि जिला में दिनांक चौबीस आठ दो हज़ार तेईस पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस के दौरान पालियों में भाग लेने वाले सभी दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए प्रत्येक जिला में एक परीक्षा केंद्र आवंटित किया गया है। कहने का मतलब है कि सभी जिलों में एक केंद्र ऐसा होगा, उसी केंद्र पर टोटल दिव्यांग लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। उक्त केंद्र में केवल दिव्यांग अभ्यर्थी ही शामिल होंगे। यानी पूरे जिले में, अड़तीस जिले में एक ऐसा केंद्र बनाया गया है जिसमें केवल उस जिला के जितने भी दिव्यांग एग्जाम देंगे उसी सेंटर पर एग्जाम उनका पड़ेगा, उसी सेंटर पर एग्जाम देंगे। दूसरी नंबर में देखिए क्या, सामान्य प्रशासन विभाग के तरफ से आपको बोला गया है, सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प संख्या दस छः अड़सठ दिनांक उनतीस छः दो हज़ार बाईस की कनिष्ठा एक के आलोक में दिव्यांग अधिकार अधिनियम दो हज़ार सोलह की धारा टू आर के अंतर्गत टू अंतर्गत जो है यहाँ देख सकते हैं, परिभाषित किसी भी बेंचमार्क दिव्यांग 40 प्रतिशत से अधिक ग्रसित अभ्यर्थी सक्षम प्राधिकार से निर्गत दिव्यांग प्रमाण पत्र के श्रुतिलेख की सुविधा अनुमान कराई जाएगी। यानी जो भी दिव्यांग 40 प्रतिशत से अधिक उनकी दिव्यांगता प्रतिशत है, उनको श्रुतिलेख राइटर लेखक जो है सो bpsc देगी। अब कैसे देगी आगे के कॉलम में पढ़ते हैं। देखिए अब तीन नंबर में आइए, दिव्यांग अभ्यर्थी के ई एडमिट कार्ड एवं परीक्षा केंद्र के उपलब्ध कराने कराए गए प्रवेश पत्र कार्यालय की प्रति में scribe रिक्रूटमेंट कॉलम के समक्ष यस होने के दर्ज में उन्हें केंद्राधीक्षक द्वारा श्रुतिलेख उपलब्ध कराया जाएगा। कहने का मतलब है कि आपके ई एडमिट कार्ड पर अगर स्क्राइब के लिए यस लिखा होगा तो ही आपको स्क्राइब मिलेगा, यानी यस नहीं लिखा होगा तो आपको स्क्राइब नहीं दिया जाएगा। यानी जब फॉर्म भरे होंगे उसी समय bpsc फॉर्म में डालोगे कि हम मुझे स्क्राइब चाहिए, यस दिए होंगे, एडमिट कार्ड पर भी यस लिखा होगा तो ही आपको स्क्राइब की सुविधा मिलेगी, अन्यथा नहीं मिलेगी। आगे आइए, इस कार्य के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी के माध्यम से तैयार किए गए श्रुतिलेखों के पैनल में एक श्रुतिलेख चुनने का अधिकार होगा। यानी जिला शिक्षा पदाधिकारी डीओ साहब श्रुतिलेखों का व्यवस्था किए हुए हैं, उन श्रुतिलेखों में से किसी एक श्रुतिलेख को आपको जो है सो प्रोवाइड किया जाए किया जाएगा। आगे आइए, श्रुतिलेख की योग्यता आयोजित परीक्षा स्तर से ऊपर के स्तर की नहीं होनी चाहिए, जबकि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक या उससे ऊपर होना चाहिए। यानी मैट्रिक में जो विद्यार्थी है वो आपके साथ एग्जाम बैठ सकता है, या जो इंटर तुरंत जो है सो एडमिशन कराए, यानी फर्स्ट ईयर में हो या सेकेंड ईयर में हो, उसको आप स्क्राइब ले जा सकते हैं या उनको प्रोवाइड सेंटर प्रोवाइड कराएगी। अब आगे आइए, आगे में देखिए आगे क्या बोला गया है। देखिए दिव्यांग अभ्यर्थी द्वारा श्रुतिलेख के स्वयं चुनने की स्थिति में, यानी अगर आपको स्वयं चुनना है उसके लिए बोला गया है पाँच नंबर में कि दिव्यांग अभ्यर्थी द्वारा श्रुतिलेख के स्वयं चुनने की स्थिति में श्रुतिलेख की शैक्षणिक योग्यता परीक्षा के स्तर से एक क्लास नीचे होनी चाहिए तथा इस प्रविष्टि में इस प्रविष्टि में देखिए यहाँ पर देखिए समझने की प्रयास कीजिए। बहुत लोग कह रहे थे कि सर हम जितना पढ़े लिखे हैं ना उससे एक क्लास नीचे नहीं, जो आप एग्जाम में बैठ रहे हैं ना उस एग्जाम से इस एक क्लास नीचे होना चाहिए। देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है कि शैक्षणिक योग्यता परीक्षा के स्तर से, यानी जो परीक्षा आप दे रहे हैं उसके स्तर से एक क्लास नीचे होगी तथा इस प्रविष्टि में चुने गए श्रुतिलेख की विस्तृत सूचना, यानी शैक्षणिक प्रमाण पत्र या मैट्रिक पास है तो मैट्रिक का प्रमाण पत्र देना होगा, आधार कार्ड देना होगा या पैन कार्ड देना होगा या जाति निवासी जो भी है आपको तीन चार टू कॉपी देना होगा।
विविध प्रपत्र में केंद्राध्यक्ष द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को भरकर इस सभी डॉक्यूमेंट्स जमा कराइएगा। उसके बाद इस संबंध में अनियमितता की स्थिति में दिव्यांग अभ्यर्थी के विरुद्ध यथोचित कार्रवाई परीक्षा नियंत्रण संस्थान अथवा केंद्राध्यक्ष द्वारा की जाएगी। अगर इसमें दुरुपयोग पाया जाता है, गलती कर रहे हैं, तो अगर पकड़ा जाते हैं तो आपका, आप दोनों आदमी का सजा हो सकता है। लेकिन अगर सही है तो आपको जो पैनल जो डी टी ओ साहब प्रोवाइड कराएंगे उसको अगर मना कर देकर आपके साथ जो भी श्रुर्तीलेख हैं जिनको राइटर ले जाना चाहते हैं उसको ले जा सकते हैं, बशर्ते वो जो भी पढ़ाई की है उनका सर्टिफिकेट का टू कॉपी, आधार कार्ड का टू कॉपी जो भी देना होगा वो आपको देना होगा सेंटर पर। पहले ही एक दो घंटा पहले ही आपको जाना होगा, वहाँ मैनेज करना होगा, बात करना होगा, सब चीज़ फॉर्म भर कर देना होगा तो ही अलाउ होगा। उसके बाद आइए सिक्स नंबर पर, बेंचमार्क दिव्यांग अभ्यर्थियों को श्रुर्तीलेख के माध्यम से परीक्षा दे रहे हैं अथवा श्रुर्तीलेख के बिना, देखिए समझिए, बेंचमार्क दिव्यांग अभ्यर्थी जो श्रुर्तीलेख के माध्यम से परीक्षा दे रहे हों अथवा श्रुर्तीलेख के बिना परीक्षा दे रहे हों, यानी जो दिव्यांग हैं, यानी जो कुछ भी से भी दिव्यांग वो श्रुर्तीलेख लिए हैं या नहीं लिए हैं, दोनों ही स्थिति में, दोनों ही स्थिति में इस परीक्षा हेतु निर्धारित समय के साथ साथ प्रति घंटा 20 मिनट का अतिरिक्त क्षतिपूर्तक क्षतिपूरक समय दिया जाएगा। यह अवधि अधिकतम 40 मिनट की होगी, यानी एक मिनट में 20, एक घंटा में 20 मिनट दिया जाता है, दो घंटा का एग्जाम है तो 40 मिनट आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा। तो टाइम के लिए निश्चिंत रहिएगा, आराम से प्रश्न कीजिएगा, पढ़िएगा, समझिएगा, उसके बाद ही गोला कीजिएगा। तो जो भी दिव्यांग हैं जो श्रुर्तीलेख लिए हैं या नहीं लिए हैं उन सभी को 40 मिनट एक्स्ट्रा मिलेगा। आगे आइए, आगे में क्या बोला गया है आप देखिए, श्रुर्तीलेख को, यानी जो भी श्रुर्तीलेख बी डी ओ साहब आपको प्रोवाइड कराएंगे उन श्रुर्तीलेखों को, श्रुर्तीलेख को पाँच सौ रुपये प्रति पाली की दर से परिश्रमी का भुगतान किया जाएगा जो केंद्राध्यक्ष द्वारा किया जाएगा। परीक्षा के लिए आयोग से उपलब्ध कराई गई राशि से परिश्रमी का भुगतान कर केंद्राध्यक्ष अपने पूरे व्यय प्रतिवेदन के साथ इसका भी अभिश्रव संलग्न कर आयोग कार्यालय को भेजेंगे। आप जो श्रुर्तीलेख ले जाइएगा उनको भी पाँच सौ रुपये bpsc देगी या जो डी टी ओ साहब प्रोवाइड कराएंगे उसको भी श्रुर्तीलेख को पाँच सौ रुपये एक पाली के लिए पाँच सौ रुपये का भुगतान करेगी bpsc. आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब आइए आगे आइए, आपको जो है सो आठ नंबर में देखिए, सभी दिव्यांग अभ्यर्थियों को यथासंभव भूतल पर बैठने की व्यवस्था की जानी चाहिए। मैं सब ये जितना भी बातें bpsc बता रही है सभी बात मैं दूसरे वीडियो में बता दिया हूँ, लेकिन आप लोगों को विश्वास नहीं था कि नहीं सर bpsc की नोटिफिकेशन से बताइए, तो लीजिए bpsc की नोटिफिकेशन आ गई है, इस पर मैं आपको बता रहा हूँ। आठ नंबर में क्या बोला गया है कि आपको ग्राउंड फ्लोर पर सेंटर दिया जाएगा, न कि प्रथम तला, द्वितीय तला, तृतीय तला में। आगे आइए, इसके लिए परीक्षा केंद्र में अनुक्रमांक का आवंटन दिव्यांग अभ्यर्थियों से प्रारंभ किया गया है तथा सभी दिव्यांग अभ्यर्थियों को एक साथ आरोही क्रम में अनुक्रमांक आवंटित किया गया है। आप देखिए, उसके बाद आइए, श्रुतिलेख की मांग करने वाले दिव्यांग अभ्यर्थियों की सूची अलग से उपलब्ध कराई गई है। अगर आपके एडमिट कार्ड पर दिव्यांग अभ्यर्थी का श्रुतिलेख के लिए आवेदन किए हैं तो उनके सेंटर, उस सेंटर पर आपको अलग से एक नोटिफिकेशन, अलग से लिस्ट पहुंच गया है, आपको कोई चिंता लेने की बात नहीं है। तो छः नंबर जो कॉलम है इसमें आप ही लोग के लिए बनाया गया है, दिव्यांग लोग के लिए। तो इससे क्या निष्कर्ष निकला? निष्कर्ष यह निकला कि जो भी दिव्यांग है, pH है, वो जिससे भी दिव्यांग है, अगर scribe में फॉर्म में ई एडमिट कार्ड में जो है सो ई एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड में अगर डाले हैं, यस किए हैं, तो उनको श्रुतिलेख मिलेगा। वो श्रुतिलेख घर से ले जा सकते हैं या सेंटर प्रोवाइड कराएगी। और दूसरी बात कि श्रुतिलेख अगर अपना घर से ले जा रहे हैं तो आधार कार्ड का छाया प्रति करा लीजिएगा, ए, आपका एडमिट कार्ड का तीन चार कॉपी करा लीजिएगा, क्या हो क्या नहीं, वो एक फॉर्म देंगे उसको फिल कर दीजिएगा। आप तीन चार घंटा पहले यानी दो तीन घंटा पहले पहुंचिएगा ताकि वो सब कुछ कर कर निश्चिंत बैठ जाइएगा। उसके बाद सभी दिव्यांगों को चालीस मिनट, चालीस मिनट कम नहीं होता है, चालीस मिनट आपको जो है एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा bpsc की तरफ से। इस बात को सभी दिव्यांग पहले ही सूचना दे देंगे। जैसे आप एग्जाम देने जाइएगा तो जो भी वहाँ चेकिंग करने के लिए शिक्षक होंगे उनको बोल दीजिएगा कि सर हमें चालीस मिनट एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, आप पूछ कर बताइए, ताकि बाद में आप किचकिच मत कीजिए कि नहीं है, है नहीं है, नहीं है। आप पहले पूछ कर आइए। एग्जाम हम लोग चालीस मिनट एक्स्ट्रा हम लोग को bpsc की तरफ से दिया गया है, आप, आप भी स्वस्थ हो जाइए, पूछ कर पता कर कर हम भी स्वस्थ हैं। नहीं तो बाद में होता है क्या है कि नहीं है, है कि नहीं, आपको डिस्टर्ब हो जाता है। इसलिए पहले ही उसमें जो आपके जो कक्षा में आपके परीक्षा हॉल में जो शिक्षक होंगे उनसे कंफर्म कर लीजिएगा। चलिए, तो यह बात आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा आपको जो है सो मेरे कमेंट में बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।